Hello everyone, welcome to Catholic Studies, this is Nishan Kumar Singh और आपको नौरात्री की डेर सारी सुबकामना है यह हमारा पॉलिटी का ट्रिक वीडियो है जो मैंने बनाया है यह आपके एक्जाम में जो भी पॉलिटी से क्वेश्चन रेस किये जाते हैं आपके लिए काफी यह वीडियो जो है वह आपको हेल्प करेगी तो वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि इसमें मैंने एक ऐसा ट्रिक बताया है जिससे आप जितने भी पार्ट्स हैं आर्टिकल्स हैं वह इसली आप रिमेंबर कर सकते हैं कीजों को याद रख सकते हैं ठीक है तो वीडियो को पूरा देखिएगा ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो यह कुछ आपको सामने दिखा हुआ लिख रा मतलब दिख रहा होगा उमेश चौरस्या फ्रॉड धोके बाच पैरा वन फिर उमेश सोनम भले यूप मनाने की कोसिस करता जैसे नहीं होता है कोई लड़की रूट गई या उसको मनाता है तो second pair में जो उमेश है वो सोनम को मानाने की कोशिज करता है तो वो क्या करता है वो बोलता है फिर उमेश मतलब फिर उमेश बोलता है सोनम भले यू प्यार छूटेगा बट यह जो मैंने गोला किया हुआ इसको आप नहीं मतलब फॉर्मूले में एड करेंगे बस मैंने एक sentence बनाने के लिए उसको add किया हुआ है भले यू प्यार छूटेगा सातो रंग फेरे तेरे संग मतलब उमेश इंडरेटली यह कहना चाहरा है कि भले यह प्यार हमारा छूटेगा पर सातो रंग फेरे तेरे संग ही लोंगा ऐसा कुछ ठीक है तो आप फर्मूले को ध्यान से पढ़ लीजिएगा शुरू से देखिए फिर से उमेश चौरसिया फ्रॉड धो के बाच ठीक फिर उमेश जो है वो सोनम से बोलता है कि सोनम भले यू प्यार छूटेगा सातो रंग फेरे तेरे संग ठीक है यह संग है इसको आप हटा दीजिएगा इसको आप मैंने ऐसे ही ए है अभब देखिए आपको दिखना है उमेश चौरसिया फ्रॉड धो के बाच अब यह है क्या मतलब यह है क्या मतलब यह करता है union and its territories ठीक है जो आर्टिकल 1 से लेके 4 तक है ठीक सी की बात करें तो सी है citizenship citizenship का मतलब citizenship का मतलब सी से आप ले लिए citizenship और वो आर्टिकल 5 से लेके 11 तक citizenship आता है देन फ्रॉड की बात करें तो फ्रॉड से आप उठाएं फ्रॉड फंडामेंटल राइट्स जो की आर्टिकल 12 से 35 तक होता है देन अगर बात करें धोखेवाज दोखेवाज का मतलब दीरेक्टिव प्रींसिपल ओर स्त्राइट पॉलिसी से आप याद रख सकते है आपको पूष देता है डायकली कैसे पार्ट में है ट्रिक रमटले और से लिए अपको दिखाया भी था फिर एफ मतलब क्या fundamental duties जो कि 51 A में आता है fundamental duties फिर उमेश से union की बात हो रही है जो central जो कि आर्टिकल 52 से 1 से 51 तक है तो अगर सोनम की बात करें फिर उमेश सोनम state एक सो बाउन से 237 आर्टिकल ठीक भले यह चीज को मैंने काट दिया है इसलिए काटा है कि इस समय इसको अब हटा दि लेकिन इसको आपको बता दिया है चीज को अभ्यान रही कभी बाद question पूस्ट देता है मतलब कौन से आर्टिकल को अटाया गया तो इस वज़े से मैंने इसको एड किया लेकिन काट दिया है ठीक यू जो वहाँ पे आप परमूले में पढ़ेंगे फिर उमेश सोनम भले य यू से यूनियन टेरिटरीजि की बाद हो रही है जो कि 239 से 242 थिक नं प्यार से क्या आया या पी पमदलब पंचायत 243 जो अहें पंचायत दें मेरा मेरा मुनिस्पैलिटी 243 P से लेके 243 Z Z तक है मुनिस्पैलिटी देन छूटेगा छूटेगा का मतलब C से आप पकड़िए कोपरेटिव सुसाइटी जो की 243 Z Z से लेके Z T तक है ठीक है तो कोई आपको परिशानी नहीं होगा अगर फर्मूला को आप याद रखते हैं उसके थ्रू आप बस सिंगल पहले वर्ट को पगड़के चलते हैं कोई आपको दिक्कत नहीं होगा किसी भी आप पार्ट को याद रखते हैं 244 से लेके 244 A तक है रंग R से रिलेशन बिट्विन यूनियन और स्टेट की रिलेशन बताता है जो की 245 से लेके 263 तक है फेर F मतलब फैनेंस 264 से लेके 300 A तक है और 13 तेरे T मतलब ट्रेड T से आप ट्रेड याद रखेंगे 301 से लेके 307 संग भी आप एड कर सकते हैं लेकिन इससे भी एफेक्टिब और इससे भी जबर्जस चीज आपको आगे पता चलेगी तो चलिए स्टार चलिए देखते हैं उसको देखें आपको बस इसमें दो चीजों को याद रखना है एक तो स्टेप दूसरा लीमेट्स दो वर्ड है मैंने आपको लिखा भी है स्टेप जो की पार्ट 14 से लेके 16 तक है और लीमेट्स जो की 17 से लेके 22 तक है टोटल बस यहाँ पे आपका पॉलिटी का पूरा पार्ट खतम जो आपको दिक्कत होती थी वो दिक्कत एक दम पूरी खतम बस आप यह दो वर्ड याद रख लीजिए और उस फॉर्मूले को याद रख लीजिए आपकी कोई दिक्कत नहीं होगे आपको स्टेप से आपको समझा देता हूं देखें पार्ट 14 में क्या आता है सर्वि प्रोविजन फॉर सर्टन क्लासस तो यह 330 से लेके 342 तक सिंपल है बहुत जाता है इस तो बस आपको याद रखना है ऐसे मतलब सर्विस ट्रिविनल्स एलेक्शन एंड आपके स्पेशल प्रोविजन हो गया है अगर बात करें लीमेट्स पर आते हैं तो इसको भी आप ब इसको आपने पड़ा होगा प्रेसिडेंट्स रूल फारेंसियल इसके अंडर आती है अगर बात करें तो एम मतलब मिसलेनियस जितने मिसलेनियस एक्ट है और वह चीजें यह इसमें रखी गई है तो 371 से 376 तक हैं यह अमेंडमेंट जिसके तो अमेंडमेंड बदलाव ला जाता है Constitution के Acts में तो वह अमेंडमेंड बुला जाता है तो 368 इसको आप इसली याद रखेंगी यह इंपॉर्टेंट है 368 आर्टिकल्स के तहत हम बदलाव लाते हैं तो यह 20 हो गया पार्ट 21 की बात करें तो टेंपरेरी प्रोवीजन्स हो गया टी से 369 से 392 एंड एंडें ठीक तो एक बार आपको मैं रिकॉल करवा देता हूं क्या था फार्मूला उमेश चौरसिया फ्रॉड्ध हो के बाच उससे क्याम समझते हैं पार्ट 1 से लेके 4 तक वो कवर करता है तो आगर बात करते हैं फिर उमेश सोनम भले यू प्यार छूटेगा बट बट को आप हट ब्लीट हो जाते हैं आपके पार्ट 13 तक वहीं पर कवर कर लेते हैं ठीक है पस वीडियो को आप दो-तिन बार देखेंगे, चीज़े आपके एकदम पूरी तरह से clear हो जाएंगी, आपको फिर quality में दिक्कत ही नहीं हो, कि किसी भी parts को समझने में, या फिर articles को भी समझने में, अगर जो भी आपको दिक्कत होंगी, एकदम वो clear हो जाएंगी, ठीक है, तो अगर आपको वीडि हो, quality हो, geography हो, कोई भी चीज हो, तो मैं आपके लिए वो tricks लाएंगा, thanks for the watching video.